Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Umar Khan. आज हम बात करने वाले एक ऐसे देश के बारे में जिसको लैंड ऑफ फायर कहते हैं। उस देश का नाम है अज़रबैजान। इसको शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अज़रबैजान की बात शुरू करने से पहले हमें उसकी हिस्ट्री के बारे में जानना होगा। अज़रबैजान पहला मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है जिसने 1918 में अपने आप को इंडिपेंडेंट कंट्री डिक्लेयर कर दिया था। इसके 1920 से लेकर 1991 तक ये सोवियत यूनियन का एक हिस्सा था, मगर 18 अक्टूबर 1991 को एक ये सोवियत यूनियन से अलग हो गया। अज़रबैजान एक अपने आप एक इंडिपेंडेंट कंट्री डिक्लेयर हो, हो चुका था। इसका official name Republic of Azerbaijan है। अगर हम अज़रबैजान की नेशनल फ्लैग के बारे में बात करें तो वो एक हॉरिजॉन्टल है जिसमें थ्री कलर है, ब्लू, रेड और ग्रीन, और उसके बीच में क्रिसेंट मून और स्टार है। ब्लू रिप्रेजेंट करता है टर्किश ट्राइब्स को, रेड रिप्रेजेंट करता है सेकुलर डेमोक्रेसी को, और ग्रीन रिप्रेजेंट करता है इस्लामिक रिलीजन को, और क्रिसेंट मून रिप्रेजेंट करता है इस्लामिक सिंबल को, और स्टार जिसमें एट पॉइंट है वो रिप्रेजेंट करता है एट लेटर अज़रबैजान की अरबिक में। अज़रबैजान के नेशनल एनिमल के बारे में बात करें तो उसका नाम है काराबा हॉर्स, जो दुनिया का सबसे इंटेलिजेंट हॉर्स है और साथ में सबसे फास्टेस्ट हॉर्स है। अगर वहाँ की नेशनल लैंग्वेज की बात करें, जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, उसका नाम है अजरी, जो थोड़ी बहुत टर्किश लैंग्वेज जैसी है, और वहाँ के रशियन दूसरा सबसे ज़्यादा स्पोकन लैंग्वेज है। अगर हम अज़रबैजान करेंसी के बारे में बात करें तो उसका नाम मन्नत है, जो एक मन्नत इंडियन करेंसी में 44.22 इंडियन रुपीज़ होता है। हम बात करते हैं उसको वहाँ के लोकेशन की। अज़रबैजान की लोकेशन साउथ वेस्ट एशिया में, जिसका 10 परसेंट एरिया यूरोप में और 90 परसेंट एरिया उसके एशिया में, इसलिए उसको यूरेशिया भी कहते हैं। वहाँ के अगर नेबर कंट्री के बारे में बात करें तो साउथ में ईरान, नॉर्थ में रशिया और जॉर्जिया, वेस्ट में कैस्पियन सी और ईस्ट में है टर्की और आर्मेनिया। अगर उसकी एरिया के बारे में बात करें तो वो 86,600 स्क्वायर किलोमीटर में है, और वहाँ की अगर पॉपुलेशन के बारे में बात करें तो वहाँ 98 लाख पॉपुलेशन है। अब बात आती है वहाँ की रीजन की। वहाँ के रीजन में 96 परसेंट मुस्लिम है, 3 परसेंट क्रिश्चियन है और 1 परसेंट जूइश है। वहाँ का सबसे बड़ा शहर बाकू है और साथ में वह एक कैपिटल सिटी भी है। अगर अज़रबैजान की हम जीडीपी के बारे में बात करें तो उसका 80 परसेंट जीडीपी क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस से आता है और 20 परसेंट कॉटन, स्टील, आयरन और टूरिज्म से आता है। अगर आपको इंडिया से अज़रबैजान जाना है तो इंडिया के हर मेट्रो सिटी से आपको फ़्लाइट मिलेगा, मगर जो हर फ्लाइट है वो via Dubai, Abu Dhabi, Istanbul और दोहा से होके जाएगी। आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और ये बताइए कि आने वाले वीडियो किस टॉपिक पर हो, प्लीज़ कमेंट कीजिए।